24 साल तक जो खिलाड़ी रहा प्लेऑफ से दूर, उस गेंदबाज ने प्लेऑफ्स में कर दिया लखनऊ सुपर जायंट्स को घुटने टेकने पर मजबूर। भाई यहाँ पर बात कर रहा हूं akash madhwal की। akash madhwal एक ऐसा गेंदबाज जिसने भाई प्लेऑफ नॉकआउट मुकाबले के अंदर मुंबई इंडियंस को मैच जिताया, लखनऊ सुपर जायंट्स की नाक में दम कर दिया, 5 विकेट झटके 4 ओवर के अंदर, और इकोनॉमी इसकी कितनी, 1.43 की। तो भाई क्या है इसकी कहानी, क्यों ये 24 साल तक रहा RED BALL क्रिकेट से दूर, क्यों ये अपनी जो प्रैक्टिस है वो टेनिस बॉल से करता रहा, और क्यों ये ENGINEER बनना चाहता था, और क्या है इसका ऋषभ पंत के साथ कनेक्शन, हम सभी मुद्दों पे आपसे बातचीत करेंगे। तो भाई पहली चीज, जब ये 24 साल की उम्र में तब पहली बार उन्होंने RED BALL क्रिकेट से गेंदबाजी करना शुरू करी थी। उससे पहले ये सिर्फ और सिर्फ टेनिस बॉल क्रिकेट से गेंदबाजी किया करते थे। क्यों? क्योंकि जो उत्तराखंड की रणजी टीम है, उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं, ऋषभ पंत के पड़ोसी है, जो ऋषभ पंत की क्रिकेट अकेडमी थी वहीं से इन्होंने क्रिकेट सीखा है। और तब से लेकर अब तक जो इनका फोकस था, अब शुरुआती के दिनों में सिर्फ और सिर्फ आप वाइट, यानी कि मैं बात करूं सिर्फ टेनिस बॉल क्रिकेट खेलने पे था। RED BALL क्रिकेट में जो उनकी रुचि थी वो 24 साल से पहले तक नहीं थी, क्योंकि उत्तराखंड जो टीम थी रणजी टीम, वो रणजी टीम के अंदर नाम नहीं था उत्तराखंड की टीम का। रणजी जो लिस्ट होती है सारे स्टेट्स की, उसके अंदर उत्तराखंड की टीम का नाम नहीं था। तो भाई जो इनका सपना था ENGINEER बनने का, ENGINEER बनने के सपने पर इनका फो-, पूरा पूरा फोकस था। और अवतार सिंह जो इनके पिताजी थे, आप वो आप बहुत ही जल्दी एक हादसे के अंदर उनकी मृत्यु हो गई थी। तब से लेकर इनका जो फोकस था वो पूरा पूरा एक ENGINEER बनने के लिए था, और इनका जो ध्यान था वो ENGINEER बनने पर पूरा पूरा था, और क्रिकेटर बनना नहीं चाहते थे आप, क्योंकि ये वाइट बॉल जो इनका शौक के तौर पे खेलते थे अपना क्रिकेट, और RED BALL क्रिकेट ये खेलते नहीं थे, सिर्फ टेनिस बॉल क्रिकेट खेलते थे, वो भी शौक के तौर पे। तो इनका जो मेन फोकस था ये सिर्फ ENGINEER बनना चाहते हैं, इनका एम मकसद यही था कि भाई मुझे ENGINEER बनना है, आप RED BALL क्रिकेट में इनके कोई भी दिलचस्पी नहीं थी। तो भाई ये कैसे ये क्रिकेट की मैदान की तरफ आए और जो इनकी रुचि है वो वापस से कैसे क्रिकेट की तरफ आई, और प्रोफेशनली कैसे उनको अपने, आ, क्रिकेट की जर्नी को उन्होंने कैसे शुरुआत की। तो भाई 2019 वो समय था जब उत्तराखंड की टीम के ट्रायल्स हुआ करते थे। वहां पर जो कोच थे, तत्कालीन कोच थे वसीम जाफर, जो भारतीय टीम के ओपनर थे, और प्रमुख कोच थे वहां पर मनीष झा। तो भाई ये कोच की मंडली थी वहां पर, और वहां पर इन दोनों कोच का ध्यान गया था किसकी तरफ, akash madhwal की तरफ। तो भाई जब akash madhwal की तरफ इन दोनों का ध्यान गया तो भाई सीधा सीधा उनको समझ आ गया था ये कोई आम गेंदबाज नहीं है, इसके पास कुछ कला है, ये इसके पास कुछ एक्स फैक्टर है जो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा वंडर्स प्रोड्यूस कर सकता है। आगे वाले टाइम में भारतीय टीम का एक अच्छा सर्वेंट, एक अच्छा तेज गेंदबाज बन सकता है। फिलहाल अगर मैं बात करूं akash madhwal की, akash madhwal उत्तराखंड टीम के, आ, रणजी टीम के कैप्टन भी है। लेकिन उस समय पर जब ये नई नई टीम में आए थे, मनीष झा और जो दूसरे, आ, हमारे वसीम जाफर, उन, उन्होंने इनको पहचाना था, तो तब जब इनको मौका दिया था तो इनके पास गति काफ़ी थी। जिन्होंने बताया, आ, मनीष झा ने एक रिपोर्ट में बताया कि भाई इनके पास गति काफ़ी ज़्यादा थी, आ, लेकिन नियंत्रण इनके पास नहीं था, क्योंकि ये टेनिस बॉल क्रिकेट से गेंदबाजी करते तो उस टेनिस बॉल क्रिकेट की वजह से इनकी तेज़ गेंदबाजी थी और ये तेज़ गेंदबाजी से थोड़ा सा हटते थे, थोड़ी सी वेरिएशन लाने की कोशिश करते थे। लेकिन यही बात मनीष झा ने इनको समझाई कि भाई आप जो आपका एक्स फैक्टर है, रॉ पेस, आप उसी के साथ गेंदबाजी करिए, आप ज़्यादा एक्सपेरिमेंट मत करिए, लेकिन कहीं ना कहीं नियंत्रण लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो भाई जैसे जैसे वो नियंत्रण पे काम करने लगे, आपके सामने रिजल्ट्स आने लगे और जैसे जैसे उन्होंने नियंत्रण में काम किया और ज़्यादा वाले आने वाले टाइम के अंदर जब कर्नाटक का पहला मुकाबला था, उस मुकाबले के अंदर यहाँ पर akash madhwal को मौका दिया। कर्नाटका वो मुकाबला था कर्नाटक वर्सेस उत्तराखंड की टीम का, जहां पर akash madhwal को मौका दिया और तब से लेकर अब तक वो लगातार रणजी मुकाबलों का हिस्सा होते हैं। और एक भरोसा और दिया था मनीष झा ने उनको अब उस मुकाबले के अंदर कि भाई आप हर एक फॉर्मेट खेलेंगे, आप हर एक प्रारूप खेलेंगे क्रिकेट का, आप ऐसा नहीं कि आप टेस्ट मैच खेलेंगे या फिर आप टी ट्वेंटी खेलेंगे, आप हर एक फॉर्मेट खेलेंगे और इसी के चलते आपको अपनी गेम को डेवलप करना है, आपको अपनी गेम को ब्राइट करना है। तो भाई तब से लेकर अब तक जो akash madhwal का ध्यान है वो पूरा तीनों फॉर्मेट पर रहता है। और 2019 में जब इस खिलाड़ी ने अपना डेब्यू किया था, तब से लेकर अब तक ये टी ट्वेंटी मैच पंद्रह खेल चुका, सत्रह इसके विकेट नाम है और उन्नीस मैच खेल चुका है फर्स्ट क्लास के, जहां पर इसके नाम इक्कीस विकेट है। तो भाई ज़्यादा भी करियर स्टार्ट नहीं हुआ, जितना करियर अब काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव रहा है। जब ये पहली बार ये मुंबई इंडियंस को इन्होंने पिक किया था 2022 में, सूर्य कुमार यादव की रिप्लेसमेंट के तौर पे ये मुंबई इंडियंस की टीम में आए थे और जैसे ही आए थे भाई उस साल तो इनको मौका नहीं मिला था, एक नेट बॉलर थे, 20 लाख की रकम, रकम में अब इनको 2023 के अंदर भी रिटेन किया गया और 2023 में शुरुआती मैचेस में इनको मौका नहीं मिला। आप जसप्रीत बुमराह टीम में नहीं थे, जोफ्रा आर्चर थे, लेकिन उनका फॉर्म कहाँ खोया पड़ा था किसी को नहीं पता था, जेसन बेहरेनडॉर्फ थे, लेकिन इन सभी बड़े-बड़े नामों के बीच एक नाम उभर कर आया akash madhwal। akash madhwal ने मुंबई इंडियंस की तेज गेंदबाजी का पूरा पूरा दारोमदार अपने सर के ऊपर लिया और पूरा का पूरा जो कमान था वो अपने साथ ले ली। सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ इनको मौका दिया और उस मुकाबले के अंदर बहुत ही शानदार गेंदबाजी करी। 140 रन का पहला स्टैंड था, डेथ ओवर्स में लग रहा था भाई ये बड़ा टोटल जाने वाला है, लेकिन akash madhwal ने कहीं ना कहीं कमबैक किया और उस मैच के अंदर शानदार गेंदबाजी की और 200 रन से पहले पहले यहाँ पर टीम को रोका। अपने यॉर्कर्स के लिए जाने जाते हैं akash madhwal। और जब ये मुकाबला बड़ा आया गुजरात टाइटंस के खिलाफ तो वहां पर भी शुभमन गिल, रिद्धिमान साहा जैसे बल्लेबाजों का विकेट चटकाया akash madhwal ने। akash madhwal बार बार बताते रहते कि रोहित शर्मा कितना बड़ा हाथ रहा है उनकी गेंदबाजी के अंदर, कैसे बार बार बात करते हैं, लेकिन फिर भी जो कला, जो स्किल वाली बात होती है वो पूरी पूरी akash madhwal की ही है। अब मैं बात करूँ अभी रिसेंट मुकाबले की, तो रिसेंट मुकाबले के अंदर akash madhwal ने बहुत ही शानदार, आ, गेंदबाजी की, जो कि मुकाबला था लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ। वहां पे 5 विकेट इन्होंने अपने नाम किए और साथ के साथ इन्होंने बोला भी भाई कि मेरी जो फेवरेट विकेट थी वो निकोलस पूरन की थी। खैर आपका क्या कहना है भाई akash madhwal की इस जर्नी को लेकर, क्या कौन सी टीम आप सपोर्ट कर रहे हैं, कौन सी टीम यहाँ पर ipl 2023 जीतेगी? akash madhwal की एक स्ट्रगल, इस स्ट्रगल भरी जिंदगी के लिए आपको जो कुछ भी लगता है हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।